फिर से आ गया है कोरोना। घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सोमवार के दिन शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है उस और उस पर हमारे जानकारों की क्या राय है, जानकार आगे क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे यहाँ पे नॉन agri कम्युनिटीज़ में कैसा सीड से। तो हम देख रहे हैं कि कैसा सीड का फरवरी वायदा बासठ सौ चौरानवे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, तिरसठ सौ तीस का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की तेजी है। देख रहे हैं कि कैसे सीड का जो वायदा बाजार है आज बासठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। एक बार फिर से सुबह के सत्र के मुकाबले शाम में थोड़ी हल्की फुल्की गिरावट बनती नजर आई है लेवल्स के अगर बात की जाए। सुबह के कार्रवाई सत्र में हमने कैसे सीड को बासठ सौ तिरसठ सौ के ऊपर ट्रेड करते देखा था, अब देख रहे हैं कि बासठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि कैसर में एक्सपर्ट्स अभी जितने भी हैं हमारे वो सारे यही बता रहे हैं कि कैसर सीड का वायदा बाजार जब तक 6000 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी के साथ ट्रेड कर रहा है तब तक कैसर सीड की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। क्या आपको बता दें कि कैसे के जो फंडामेंटल्स अभी हाल फिलहाल में मजबूती की ओर दिखाई दे रहे हैं। बात करें सबसे पहले यहाँ पे प्रोडक्शन की, तो जो उत्पादन है कैसर सीड का जो प्रोडक्शन है वो पिछले तीन सालों में कम रहने का अनुमान है। लगभग पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख है, नौ आठ लाख टन <coughs> माफ़ कीजिएगा, लगभग कैसर सीड का उत्पादन लगभग पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख टन बताया जा रहा है, जो कि पिछले तीन सालों में सबसे कम रह सकता है। और इसी के साथ साथ जो बारिश हुई है, बेमौसम बरसात हुई है, उसकी वजह से कैसर की जो क्वालिटी है वो भी <coughs> बेमौसम बरसात की वजह से कैसर की जो क्वालिटी है वो भी कहीं ना कहीं ख़राब होती नज़र आई है। तीसरा, अभी जो अराइवल प्रेशर है वो थोड़ा बढ़ जाएगा आने वाले दिनों में, जिसकी वजह से कैसर की कीमतों में थोड़ी बहुत हल्की फुल्की गिरावट भले ही बनती नज़र आ जाए, लेकिन ओवरऑल रुझान कैसर में अभी जो एक्सपर्ट हैं वो तेज़ी का ही बता रहे हैं। जब तक 6000 के ऊपर है कैसर सीड का वायदा बाजार पैंसठ सौ से लेकर छियासठ सौ तक के स्तर दिखा सकता है। तो इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वादा देखने इकतीस सौ छब्बीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, इकतीस सौ पैंतालीस का ही लगा चुका है और तीन हज़ार बयासी का लो। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का फरवरी वायदा अब 3300 के बाद 3100 के निचले लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। तीन हज़ार बयासी का लो भी लगा चुका है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया जी, उनके मुताबिक बिनौला खल में ओवरऑल तो अभी तेजी का ही रुझान है, लेकिन अभी 3400 का जो लेवल हमने जनवरी में टच होते हुए देखा था वहाँ पर सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिली थी और फिर उसके बाद हमने 3300 के लेवल्स पर एक सीमित दायरे में बिनौला खल की कीमतों में एक ट्रेड होते हुए देखा था। आपको बता दें कि उसके बाद बिनौला खल में निचले फिर से गिरावट देखने को मिली है, ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। अजय केडिया के मुताबिक जब तक फरवरी वादा बिनौला खल का फरवरी वादा एनसीडीएक्स पर 2950 के ऊपर कारोबार कर रहा है तब तक बिनौला खल के फरवरी वादा में तेजी देखने को मिलती रहेगी। और अभी हाल फिलहाल में तीन हज़ार इकतीस सौ पचास तक के लेवल्स इसी दायरे में बिनौला खल इस कारोबारी सप्ताह ट्रेड करता नजर आएगा। इन्हीं लेवल्स, यही लेवल्स देखने को मिलते रहेंगे। ओवरऑल रुझान तो बिनौला खल में तेजी का ही रहेगा, लेकिन ये कारोबारी सप्ताह बिनौला खल में ऐसा ही ट्रेड देखने को मिलता रहेगा, सीमित दायरे में तो कारोबार करता नजर आएगा। लेकिन अजय केडिया का यह भी कहना है कि बिनौला खल में निचले स्तर पर घबराना नहीं है। अगर किसी कमोडिटी में, किसी भी पर्टिकुलर कमोडिटी में हज़ार डेढ़ हज़ार की तेज़ी आने के बाद अगर 300-400 पॉइंट की गिरावट भी बनती है तो उस गिरावट को एज आ बड़ी गिरावट या फिर कुछ ज़्यादा जोरदार गिरावट के तौर पर नहीं देखना चाहिए, बल्कि बिनौला खल में ये उन निवेशकों के लिए अब अच्छा मौका है, उन कारोबारियों के लिए अच्छा मौका है जो पहले बिनौला खल में खरीदारी से छूट गए थे, पीछे रह गए थे। अजय केडिया का कहना है कि बिनौला खल में अब 3150 के लेवल पर खरीदारी में रहा जा सकता है और आगे मार्च वायदा में 4000, आ, मार्च के महीने तक 4000 तक के भी लेवल्स बिनौला खल में देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में आगे तेजी का ही रहने वाला है। कपास की कीमतों में भी देख रहे हैं लगातार तेजी देखने को मिल रही है। कॉटन की जो कीमतें हैं, चाहे एमसीएक्स की बात करें या फिर आ, विदेशों में आईसेक्स की बात करें, और अगर हाजिर में कपास की बात की जाए तो कॉटन की कीमतों में, कपास की कीमतों में तेज़ी ही देखने को मिल रही है। उसका असर भी बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता दिखाई दे रहा है। और इस बार कॉटन का जो प्रोडक्शन है कम बताया जा रहा है। कम उत्पादन के चलते बिनौला खल का भी जो उत्पादन है वो भी कम ही देखने को मिलेगा, उपलब्धता कम देखने को मिलेगी बिनौला खल की, जिसकी वजह से जो अवेलेबिलिटी है यानी कि जो सप्लाई है वो तो कम रहेगी और डिमांड ज़्यादा रहेगी। और आने वाले समय में एक्सपर्ट्स के मुताबिक बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है पोल्ट्री और डेयरी सेक्टर से उठती नज़र आ सकती है, जिसकी वजह से बिनौला खल में आगे तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा जैसे कि एक्सपर्ट्स हर बार कहते हैं कि पुल बैक पे घबराना नहीं है, निचले स्तर पर खरीदारी के मौके ढूंढने, पुल बैक पर आगे लेकर चलना है। बिनौला खल के बाद बात करें यहाँ से अगर आप मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि जो धनिया का अप्रैल वायदा दस हज़ार एक सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। जीरा का मार्च वायदा अट्ठारह हज़ार आठ सौ पचास पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। अट्ठारह हज़ार नौ सौ पैंतीस का भी हाई लगा चुका है। तीन फीसदी की तेजी बनती नजर आ रही है। उन्नीस हज़ार के लेवल के करीब है जीरे का मार्च वायदा। और हल्दी की बात करें तो हल्दी का अप्रैल वायदा नौ हज़ार आठ सौ छियासठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, साढ़े चार फीसदी की गिरावट के साथ। देख रहे हैं कि धनिया और जीरा तो ठीक ठाक ट्रेड करते नजर आ रहे हैं, खासकर कि जीरा सबसे अच्छी तेजी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। अट्ठारह हज़ार नौ सौ के ऊपर है, अट्ठारह हज़ार नौ सौ के ऊपर जीरे का वायदा बाजार ट्रेड करता नजर आ रहा है। अच्छी खासी बढ़त है जीरे के अंदर। आपको बता दें कि अब जैसे भारत में शादी ब्याह का माहौल है, लगन सराग चल रहा है, तो मसालों की जो डिमांड है निकल सकती है फूड इंडस्ट्री से। और बाकी अब आगे होली आएगी, रमज़ान का महीना है, तो खाड़ी देशों से, यूरोपियन देशों से भारतीय मसालों की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो काफ़ी अच्छी बताई जा रही है इस बार की काफ़ी अच्छी निकल के सामने आएगी। कुछ कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि भारतीय मसालों की एक्सपोर्ट डिमांड रमज़ान के महीने से पहले इतनी अच्छी रह सकती है कि ज़ोरदार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी एक्सपोर्ट डिमांड में, और मसाला कारोबारी को काफ़ी शानदार रिटर्न मिलता नज़र आ सकता है मसालों में। तो जीरे में भी हम उसी का ही नतीजा देख रहे हैं। मार्केट सेंटीमेंट्स पॉजिटिव बनते नज़र आ रहे हैं लगातार, जिसकी वजह से जीरे की जो कीमतें हैं उनमें उछाल जारी है और ये जो उछाल है जीरे में आगे जारी रह सकता है। जीरे में यहाँ से अब उन्नीस हज़ार तक, उन्नीस हज़ार का लेवल दिख रहा है कि अब यहाँ से जीरा उन्नीस हज़ार के लेवल तक जाता नज़र आ सकता है। तो इस कारोबारी सप्ताह जीरे में पॉजिटिव ही रुझान रहेगा। जीरे के साथ साथ बात करें अगर धनिए की, तो धनिए में थोड़ी सी हल्की सी हमने पहले के मुकाबले लेवल्स थोड़े कम आते देखे हैं, लेकिन यहाँ पर धनिए का जो वायदा बाजार है अभी भी ठीक ठाक लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, दस हज़ार एक सौ के ऊपर है। धनिए की आपको बता दें इस बार शॉर्टेज है, प्रोडक्शन भी कम रह सकता है, कैरी फॉरवर्ड स्टॉक भी कम है, बुआई भी कम ही हुई थी और आगे एक्सपोर्ट डिमांड अच्छी देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से धनिए की कीमतों में आगे तेजी देखने को मिल सकती है। तो ये कारोबारी सप्ताह धनिया और जीरे के लिए अच्छा रहने वाला है। यहीं से बात करें अगर हल्दी की, तो हल्दी के लिए ये कारोबारी सप्ताह थोड़ा मंदा रह सकता है। लगभग मान के चलिए हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सरेजा, उनके मुताबिक लगभग एक से दो कारोबारी सप्ताह तक हल्दी में ऐसे ही मुनाफा वसूली वाला दौर देखने को मिलता रहेगा। वो हल्दी की कीमतों में ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली हावी होती नजर आएगी, सेलिंग यानी बिकवाली का प्रेशर देखने को मिलेगा, जो हल्दी की कीमतों को लगभग दो कारोबारी सप्ताह तक 9,500, 9,600, 9,700 तक लेके जा सकता है। तो हल्दी में दो कारोबारी सप्ताह तक बिकवाली का प्रेशर देखने को मिलता रहेगा। ये सब बात करें अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का फरवरी वायदा ग्यारह हज़ार पाँच सौ चालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी से ज़्यादा की गिरावट है। वहीं गवार सीड का फरवरी वायदा बासठ सौ पाँच पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की गिरावट के साथ। देख रहे हैं कि गवार गम और गवार सीड में ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली बनती नजर आई है, जहां पर हमने गवार सीड को चौंसठ सौ पैंसठ सौ के लेवल्स पर जाते हुए देखा था, वहीं गवार गम को बारह हज़ार के पार भी जाते हुए देखा था। वहां से देख रहे हैं कि अब गवार गम और गवार सीड में ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आ रही है। आपको बता दें कि गवार के जो फंडामेंटल्स हैं, खासकर कि सबसे पहले अगर प्रोडक्शन की बात करूं तो प्रोडक्शन पहले के आप पिछले साल के मुकाबले लगभग आधा बताया जा रहा है, आधे से भी कम बताया जा रहा है कि ग्वार गम का जो, ग्वार का जो प्रोडक्शन है गवार सीड का, वो पहले के मुकाबले लगभग आधे या उससे भी थोड़ा कम रह सकता है। और अभी एक्सपोर्ट डिमांड इतनी अच्छी खासी देखने को मिल नहीं रही है जो गवार गम और गवार सीड की कीमतों को और तेज़ी की ओर लेके जाए। आपको बता दें कि जो दिग्गज जानकार हैं, जो एक्चुअल में चाहते हैं कि किसी भी कारोबारी का या किसान का नुकसान ना हो, उन्होंने ऐसा बताया है कि साल 2021 में अगस्त और सितंबर के दौरान गवार में जो तेज़ी बनती नज़र आई थी गवार गम में, वो फंडामेंटली इतनी तेज नहीं थी जितनी की टेक्निकली थी, जितनी की बनाई गई थी, क्योंकि ज़्यादातर जानकारों का यही कहना था कि कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी के चलते गवार गम की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही है, जबकि ऐसा तभी मुमकिन है जब अमेरिका में कच्चे तेल का उत्पादन बढ़े, और अमेरिका में कच्चे तेल का उत्पादन अभी इतना देखने को नहीं मिल रहा है। आपको बता दें कि अमेरिका में जब कच्चे तेल का उत्पादन होता है तब जाकर वहाँ पर ग्वार गम की जो डिमांड है वो बढ़ती है, और उसकी वजह से वहाँ, वहाँ पर विदेशों में जो ग्वार गम की जो कीमतें बढ़ती हैं उसका असर भारतीय बाज़ार पर पड़ता है। अगर मिडल ईस्ट, यूएई यहाँ पर एक्सपो, आ, जो कच्चे तेल का उत्पादन है, जो प्रोडक्शन है वो बढ़ता है, तो ग्वार गम की जो एक्सपोर्ट डिमांड है, जो कीमतें हैं वो तब नहीं बढ़ती हैं, क्योंकि वहाँ पर कच्चे तेल के जो कुएं हैं वो पुराने हो चुके हैं और अमेरिका में जो ग्वार, आ, कच्चे तेल का जो उत्पादन होता है उसमें ग्वार गम का इस्तेमाल किया जाता है। एक प्रोसेस के दौरान ग्वार गम का कच्चे तेल के उत्पादन में इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से अगर कच्चे तेल में बढ़ोतरी देखने को मिलती है, उत्पादन बढ़ता है, इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ता है ग्वार गम का, तो उसका असर विदेशों के साथ साथ भारतीय बाजार पर भी पड़ता नजर आता है। लेकिन अभी हाल फिलहाल में ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। और कच्चे तेल को ग्वार गम को तब तक रिलेट करना सही नहीं रहेगा, ऐसे ग्वार के जो दिग्गज जानकार हैं उनका कहना है। और हाल फिलहाल में उनके मुताबिक ग्वार में जो तेज़ी बनाई जा रही है, ऐसा एक्सपर्ट्स का कहना है, सूत्रों का कहना है कि ग्वार की जो तेज़ी है वो बनाई जा रही है, अभी भी फंडामेंटल्स इतने स्ट्रांग नहीं है जिससे कि ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों को बहुत ज़्यादा तेज़ी की ओर जाता हुआ देखा जा सके। जितनी भी तेज़ी रहेगी ये टेक्निकली रहेगी, बनाई हुई तेज़ी रहेगी, ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है, ऐसा सूत्रों का मानना है। ऐसा कोई स्ट्रॉन्ग अभी डिमांड फैक्टर देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज़ में भी देख रहे हैं कि ज़्यादातर लॉकडाउन वाली स्थिति है, लोग वर्क फ्रॉम होम पर लौटे हैं और जो रेस्टोरेंट्स है, होटल इंडस्ट्रीज़ है, वहाँ से भी जो ग्वार गम की जो एक्सपोर्ट डिमांड, ग्वार गम की जो डिमांड है वो भी कम होती नज़र आई है। और इंडिया में भी देख रहे हैं कि ग्वार इंडस्ट्री जो है बहुत ही सीमित इंडस्ट्री है, बहुत ही सीमित दायरे में ग्वार गम और ग्वार सीड का इस्तेमाल किया जाता है, कोई ज़्यादा खास बड़ी इंडस्ट्री नहीं है, जिसकी वजह से देखेंगे कि ग्वार गम और ग्वार सीड का जो आ, जो ट्रेंड है वो लगभग न्यूट्रल ही रहेगा। ज़्यादातर एक्सपर्ट्स का यही मानना है, ज़्यादातर सूत्रों का यही मानना है। अभी ओवरऑल ग्वार में हो सकता है कि टेक्निकली तेज़ी बन जाए, लेकिन जो तेज़ी रहेगी वो टेक्निकली रहेगी, फंडामेंटली नहीं रहेगी। ग्वार को लेकर हमने अपनी चैनल पर रिपोर्ट भी डाली हुई है, आज ही डाली है, आप वो रिपोर्ट भी जाकर देख सकते हैं। यहीं से बात करें अगर आप सोयाबीन की, तो सोयाबीन का फरवरी वादा देख रहे हैं तिरसठ सौ पैंसठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि सुबह में सोयाबीन की कीमतों में जो गिरावट बनती नजर आ रही थी, वहीं पे शाम होते होते अब सोयाबीन की कीमतों में हल्की फुल्की बढ़त भी बनती नजर आ रही है, तिरसठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन सोयाबीन में देख रहे हैं कि सीमित दायरे में कारोबार दर्ज किया जा रहा है। आपको बता दें कि आ, आगे मार्च महीने में sarson की नई आवकें आ जाएंगी मंडियों के अंदर और इस बार sarson की बुआई का जो रकबा है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, बम्पर आवकें रहेंगी, बम्पर उत्पादन रहेगा, जिसकी वजह से जो खाद्य तेलों की जो डिमांड है भारत में वो sarson के तेल की द्वारा पूरी की जा सकेगी, जिसकी वजह से हम देखेंगे कि तेल की कीमतों में जो थोड़ी गिरावट तो ज़रूर आएगी और उसका असर सोयाबीन की कीमतों पर भी ज़रूर पड़ता नज़र आएगा। सोयाबीन की कीमतों में भी थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन ओवरऑल अगर ग्लोबली वैश्विक सोयाबीन की बात की जाए तो वैश्विक सोयाबीन का उत्पादन थोड़ा कम ही रहने का अनुमान है इस बार की वैश्विक सोयाबीन उत्पादन थोड़ा घट सकता है, क्योंकि ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सूखे वाले हालात हैं। अभी वहाँ पर जो बारिश होगी लगभग बीस से पच्चीस दिनों में जो पूरी पिक्चर है वो क्लियर हो जाएगी कि सोयाबीन का उत्पादन आगे कितना रहेगा, कैसा रहेगा और आगे मंदी रहेगी या ज़्यादा तेज़ी रहेगी। लेकिन जब तक ये पूरी पिक्चर क्लियर नहीं हो जाती है और मार्च में सोया जब तक sarson की आवकों का प्रेशर जारी रहता है तब तक सोयाबीन की कीमतों में गिरावट देखने को मिलती रहेगी। लेकिन हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन की कीमतों में 6800 6900 के जो लेवल्स जो पेंडिंग है वो अभी भी देखने को मिल सकते हैं। अगर सोयाबीन में गिरावट रहेगी तो तेज़ी भी ज़रूर बनती नज़र आएगी। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर हमारे जानकारों की क्या राय थी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना हुआ है Market Times TV पर।